असलाम अलेकुम, मैं डॉक्टर शीरीन, केबियन आईस्यू रेजिडेंट हूँ हम लोग जो है, कल खवातीन की जो एक रैली निकालने वाले हैं, एक प्रोटेस्ट रैली तो इसके तालोग से तमाम खवातीन को एंकरेज करना चाहते हूँ हम जो ये रैली निकाल रहे हैं, आप इस चीज़ को समझ के, इसमें हमारे सपोर्ट के लिए आईए हमारे पास तीन चीज़ें हैं, एक है NPR, एक है NRC, एक है CAA तो हमको ये कहा जा रहा है कि मुसल्मान बात को नहीं समझ रहे हैं आम जनता बात को नहीं समझ रही है, बेकार रोड पे निकल गए हैं, इनको कोई बहका रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है मेरी बहनों, आप बात को क्लियरली समझ एए एक NPR, जो है National Population Register, इसका नौड मिल चुका है, ये शुरू हो गई है वो बनेगी NRC, National Register of Citizenship, और तीसरी चीज़ है Citizenship Amendment Act तो हमको मसला है, इन दो चीज़ों के मिल के साथ आने में मसला है और हम ये जो एहतजाच कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं अगर सिर्फ CAA होता, तो इसमें जो है, किसी को मिल रही है Citizenship, हमको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं था लेकिन यहां पे आप मजभब की बन्याद पे, लोगों को अलग करके, थोड़ों को देंगे, थोड़ों को नहीं देंगे यह जो मजभबी बन्याद पे हमको segregate करने हैं, इसके खिलाफ यह हमारा एहतजाज है, हमारा यह जो एहतजाज है, इसमें हम किसी के खिलाफ नहीं है, हम पहले एक दूसरे के साथ मिलके, साथ साथ जो रहते थे आज हम groups में divide हो गए हैं, यह इस एक चीज़ की वज़े से, तो आज हम सब को वापस एक होके बताना है, कि हमारा जो constitution है, इसमें religious basis पे segregation करने का कोई जो है, हख नहीं है, कोई जगा नहीं है, इसकी कोई concept ही नहीं है हमारे constitution में, तो इस नए concept को नए तरीखे से उजागर करना, यह हमारे constitution की धज्यां उड़ाने के बराबर है, हम जो है अपने आपको थाबित नहीं करेंगे, हम अपने देश में अपनी choice से यहां पे हैं, और हम यहीं पे रहेंगे, और इसके लिए हम जो है, किसी बेकार के मुद्दों में पढ़ते हुए, परेशान होने नहीं जाएंगे, और खास तोर से खवातीन से मेरी इर्टजा है, कि आ और हम को फिरने का मौखा भी नहीं मिलेगा और उतना खर्चा करने के लाइख की खाबिल्यत भी नहीं होगी, उतनी करने की, तो इसीलिए आप सब आज अगर नहीं उठेंगे, एक राली के लिए नहीं उठेंगे, एक एहतजाज के लिए नहीं उठेंगे, तो खुदाना तो बाद में जो है हजारों चक्कर आपको लगाने पड़ेंगे अपने आपको साबित करने के लिए तो इसीलिए उस बड़ी परेशाणी से बचने के लिए प्लीज आज जो है आप लोग आजाईए गल जो है यानि इस राली में कल जगत से स्टार्ड होके हमारी राली DC आफ अपनी मेजौरिटी बताएंगे कि हम इतने सारे लोग इसके खिलाफ हैं हम अकिल बारत मैला संके संगतन से गुंडमा प्रिश्टी प्रेसेंट बोल रहे हैं कल क्या कि जगत सरकल से डीसी अपिस तक हमारा एक रैली लिया जारे लेडिस का क्या कि यह को ले वन कमिनिटी के य जो जातपात पर नहीं है और एक छोटा कमिनिटी बड़ा कमिनिटी बोल कर नहीं सब के ओपर लागू हो रहा है यह जो आ रहा है एक्ट बहुत खतरनाक है उसके लिए सबी लेडिस को हम एही रिक्वेस्ट करते हैं सबी लोग कल आप लोग जगत सरकल को आ जाना लेडिस क करें तो क्या भी हो सकता है उसके लिए आप सभी लोग लेडिस को रिक्वेस्ट करें कि 11 o'clock जगत सरकल को आज जाना बुलकर हम रिक्वेस्ट करें कि और हम भी इसको सपोर्ट करें कि यह जारिस करना चाहूंगी कि कल जो प्रोटेस्ट होने वाला है उसमें बड़ी ताद कि इससे कामयाब करें कुछ प्राब्लम हो तो फिर से रिपीट कर तो हो असलाम लेकुम अभी कोर कमीटी की मीटिंग हुई है मैजस्टिक फंक्शन हाल में तखरीबन गुलवरगा के लेडिस यहां पर मौझूद थे और कल के लिए अच्छी तयारी चल रही है मेरी जेंड इसको घरवालों को एंकरेज करें बाहर निकलने के लिए और उनको कौपरेट करें गाइड करें इस प्रोटेस्ट में शामिल होकर इसको कामयाब बनाने के लिए इर्रेस्पेक्टिव औफ रिलिजन हर तरह के लोग यहां पर आ रहे हैं और डनने की कोई जरुरत नहीं यह पर पूरा पूलिस प्रोटेक्शन है और सब से मेरी रिक्वेस्ट है कि इसको कामयाब बनाने में मदद करें शुक्रिया